चलिए ठीक है। ये हाँ। विजिबल है ना बेटा? सबको विजिबल है? बोलो।
जी सर।
हाँ आप लोग रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा ना बेटा। नहीं रिस्पॉन्ड करोगे ना तो फिर मुझे समझ में नहीं आया क्या है। ऑनलाइन क्लास है ना। अच्छा। प्रीति, आप बताना बेटा। एग्रीगेट सप्लाई, इसको क्या कहते हैं? हम कौन सा लेसन पढ़ रहे हैं बताओ। बोलिए। बोलो भाई।
Income determination.
हाँ determination of income and employment ठीक है ना, ये लेसन का नाम है ना। ये कौन, इसका फुल फॉर्म क्या है एएस का?
Aggregate supply.
ठीक है। प्रीति, क्या है नाम? प्रीति, ए, भास्कर कोई बोल दो भाई, कोई। भास्कर, कोई बार कोई कॉल कर लो, आदित्य। आदित्य,
जी सर कर रहा हूँ कर रहा हूँ।
भास्कर राजनंदिनी को। मेरी तबीयत खराब हो गई, सर्दी जुकाम हो गया है, आवाज़ भारी हो गई है। जब थोड़ा सा छुट्टी मनाने का समय होगा और तो तबीयत ही खराब हो जाएगी, परिवार के संग कहीं जा नहीं सकते तब। अभी तबीयत खराब हो गई। बात कर रहे हैं। ये हमारा क्या है प्रीति? प्रीति है ना क्लास में बेटा? अंजलि?
Yes sir.
प्रीति बोल क्यों नहीं रहे हो बेटा? एडी और एएस एग्रीगेट डिमांड, इसको क्या कहते हैं? एग्रीगेट डिमांड, दो चीजें हैं, एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई, दो बातें। दिमाग में ऐसे रखो, इस लेसन को हवा नहीं बनाना है, बस इतना सोचो। मेरी आवाज़ थोड़ी गड़बड़ होगी तो आप लोग माइंड मत कीजिएगा, क्योंकि पूरा नॉस्ट्रिल मेरा जाम हो गया है। ये जैसे हम लोग माइक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़े थे ना बेटा कि इक्विलिब्रियम कहाँ होता है, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में इक्विलिब्रियम ऐसे होता है, डिमांड, यह है डिमांड की लाइन और यह है क्या, सप्लाई की लाइन, ठीक है। तो ये क्या होता है, माइक्रो इकोनॉमिक्स में होता है। किसमें होता है? माइक्रो इकोनॉमिक्स में। इतना याद रहेगा, इतना याद रहेगा, बोलो यस और नो, ठीक है।
Yes sir.
इसमें इसमें प्राइस और डिमांड का रिलेशनशिप होता था।
Yes sir.
किसका होता था?
सॉरी, ये सब आवाज़ आएगी तो बुरा मत मानना भाई, है ना? ठीक तबीयत में खराब है। तो ये डिमांड एंड सप्लाई का, ठीक है, एक्स एक्सिस पे कौन सा होता था? डिमांड और सप्लाई, एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। मेरी बात समझ में आ रही बेटा? बोलो भाई।
Yes sir.
हाँ, मैं आपको इस तरीके से बताना प्रयास कर रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, कितना सफल हो पाऊँ हो पाऊँगा तो आप बताएंगे, लेकिन मेरा प्रयास ये है कि मैं आपको इस लेसन के प्रति जो एक डर की तरह होता है ना, वो निकल जाए, क्योंकि बारह मार्क्स बहुत बड़ा मार्क्स होता है, ठीक है। और इसकी मैं रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ, इसलिए आप लोग रिस्पॉन्स भी अच्छा दीजिए, ठीक है। बोलते रहेंगे ना तो मुझे मालूम है कौन क्लास में है, नहीं है, क्या समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है, ये सारी सारी बातें, ठीक है। ताकि अगर भविष्य में भी अगर आपको देखने की जरूरत पड़ेगी ना तो आप देख लेना, क्योंकि मैं बहुत बेसिक से बता रहा हूँ, ठीक है। देखो प्राइस और ये हमारा ये माइक्रो इकोनॉमिक्स में हमारा इक्विलिब्रियम,
सर भास्कर फ़ोन नहीं उठा रहा।
एक मैसेज ड्रॉप कर दो कि सर इनकम डिटर्मिनेशन पढ़ा रहे हैं और फिर कल इसको नहीं पढ़ाएंगे इस क्लास में, ठीक है ना। इसको बोल दो कि रिवीजन क्लास है होगा, क्योंकि सारे बच्चों को समझ में नहीं आएगा, राजनंदिनी को ही बोल देना, ठीक है।
ओके सर.
और एक ग्रुप में भी मैसेज डाल दो, इनकम डिटर्मिनेशन is taught, ठीक है। चलिए, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में इक्विलिब्रियम होता है जहां पर डिमांड कर्व और सप्लाई कर्व एक दूसरे को इंटरेक्ट करते हैं, और ये रिलेशनशिप होता है प्राइस और किसके बीच में, क्वांटिटी डिमांडेड एंड सप्लाइड। ये याद रहेगा, इसकी जरूरत नहीं है, इसकी हमको अभी कोई जरूरत नहीं है इसमें, लेकिन बस आपको समझाने के लिए नो नीड, ठीक है, नो नीड, लेकिन नीड है भी। इसके आधार पर हम समझाएं क्या, ये माइक्रो इकोनॉमिक्स का है और हमारा मैक्रो इकोनॉमिक्स में इक्विलिब्रियम कैसे होता है, जहां पर एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई दो एक दूसरे को इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है, ठीक है। इसमें इनकम, एम्प्लॉयमेंट और आउटपुट को हम लेते हैं किस पर, एक्स एक्सिस पर। याद रहेगा? बोलो भाई, याद रहेगा? और एडी ऑब्लिक एएस को हम लेते हैं कहाँ पर, वाई एक्सिस पर। ये याद रहेगा बेटा? बोलो भाई, या बोलते जाओ बेटा, याद रहेगा?
Yes sir.
बोलिए।
Yes sir.
ठीक है? तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में इक्विलिब्रियम आप पढ़ चुके हो, डिमांड और सप्लाई जहाँ इंटरेक्ट करते हैं वहाँ पर होता है। ठीक है, ये इक्विलिब्रियम हो गया। और ये रिलेशनशिप किसके बीच में होता है? प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड, प्राइस और क्वांटिटी डिमांडेड एंड सप्लाइड, यही हमने अभी बताया है। और मैक्रो इकोनॉमिक्स का इक्विलिब्रियम कहाँ होता है? जहाँ पर ये कीन्सियन कॉन्सेप्ट है। ये कौन सा कॉन्सेप्ट है? कीन्सियन कॉन्सेप्ट। ठीक है, हम उसकी बात कर रहे हैं। एक क्लासिकल कॉन्सेप्ट भी है और एक कीन्सियन कॉन्सेप्ट भी है, यही हमारे सिलेबस में है, तो हम इसी की चर्चा कर रहे हैं। तो एग्रीगेट डिमांड और एग्रीगेट सप्लाई जहाँ इंटरेक्ट करते हैं वहाँ पर क्या होगा? इक्विलिब्रियम होगा। इतना सबको याद हो जाएगा? बोलो भाई,
Yes sir.
सबको याद हो रहा है ये बात? चलिए, अब आपने ये भी नोटिस कर लिया कि एक्स एक्सिस पर हम क्या लिखते हैं? इनकम, एम्प्लॉयमेंट और आउटपुट, ये भी याद हो जाएगा ना बेटा। और वाई एक्सिस पर हम क्या लेंगे? एडी और एएस। ठीक है, एडी क्या होता है बोलो? एग्रीगेट डिमांड। क्या होता है बोलिए? एग्रीगेट डिमांड। बोलते जाओ बेटा, हाँ बोलते जाओ, हाँ बोलते जाओगे तो मुझे मजा आएगा, मुझे मोटिवेशन मिलता है।
Demand
और ये क्या होता है? एएस। नहीं बोलोगे तो मैं क्लास छोड़ दूँगा, किसी दूसरे का इंतजार मत करो बोलने के लिए। अंजलि बोल बेटा, प्रीति बोलिए, Aditya तू तो शानदार बच्चा है मेरा, भास्कर ऑनलाइन का हीरो भास्कर है, ऑनलाइन हीरो
Yes sir. Bhaskar नहीं सर।
भास्कर नहीं आया?
नहीं आया सर, फोन नहीं उठा रहा था।
ओहो, तो आदित्य तुम ही हीरो बन जा इस क्लास में, ठीक है। चलो, तो एग्रीगेट सप्लाई है, ये बात समझ में आई भाई बेटा? अब एक पहला काम होता है एग्रीगेट डिमांड, इसको डिफाइन करने का। एग्रीगेट डिमांड को कैसे डिफाइन करोगे बोलो?
C plus I.
ठीक, सी प्लस आई आपने इसलिए बोला क्योंकि यही हमारे सिलेबस में है, करेक्ट ना? ठीक है, हाँ।
Yes sir.
और अगर वैसे होता तो क्या होगा? C plus I plus G plus X minus M.
X minus M.
ये क्या है? फोर सेक्टर मॉडल। कौन सा मॉडल है?
Sector model, four sector model,
ठीक है, ये, ये, ये क्या है? गवर्नमेंट। और ये क्या है? Foreign, Foreign sector, है ना, वही, वही हो
Export minus import.
foreign sector, export minus
गया फॉरेन सेक्टर। ठीक है, जब, जब इकोनॉमी को ओपन कर दिया गया, इकोनॉमी is open, मतलब हम इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मतलब क्या हुआ, हम एक्सपोर्ट, ये एक्सपोर्ट पहले, ठीक है, हम एक्सपोर्ट और इंपोर्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट। ठीक है, सबको समझ में आ रहा है?
जी सर।
सबको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है बताओ?
आ रहा है सर आ रहा है।
और नीचे कर दिया थोड़ा सा और क्लियरिटी बढ़ जाएगी। ठीक है, तो हमारा जब हम एडी कहेंगे तो हमारा क्या है, AD is equal to C plus I, यही है ना बेटा? बोलो।
Yes sir.
जो घर में जो जितने भी पुराने ये लोग पेज पेज हमारे बच्चे लोग फेंक देते हैं ना, सबका हम सदुपयोग कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है, सही सही कर रहे हैं ना?
जी सर। Yes sir.
इससे जितने भी लोग मान लो वीडियो देखेंगे ना तो कहेंगे कितना चित्थड़ मास्टर है, है ना, कि ये, ये टुकड़े टुकड़े में पढ़ा रहा है, लेकिन हम हमको वही अच्छा लगता है। क्या कि लोग हमको चित्थड़ बोल दें, क्योंकि हम एक समाज सुधारक की तरह काम करते रहें, मोटिवेशन मिले मुझे कि हम चीज़ों को वेस्ट नहीं होने दे रहे। ठीक है, अरे thank you Thank you, ठीक कर रहे हैं ना बेटा?
ठीक है सर। हाँ सर।
चलो एक बात देखो, ये हमारी पार्टी में है, यीशु मिश्रा हमारी पार्टी में है, बाकी हमारी पार्टी में नहीं है। चलो चलो ठीक है ना। तो एडी को हम कैसे लिख सकते हैं? एडी, एडी क्या है, ऐसे लिख सकते हैं क्या? Sum total of demand for all goods and services in an economy during a period of time. Period of time मतलब यहाँ पर क्या है, वन ईयर, यहाँ वन ईयर, ठीक है, पीरियड ऑफ टाइम है। इसका मतलब क्या हुआ, एग्रीगेट डिमांड क्या हुआ, स्टॉक और फ्लो हुआ। बोलो भाई,
Yes sir.
बोलिए, एग्रीगेट डिमांड क्या हुआ, स्टॉक हुआ फ्लो हुआ? जल्दी बोलो भाई।
Sir flow.
तो हुआ ना सर।
फ्लो होगा ना तो बोलना है ना बेटा। एग्रीगेट डिमांड क्या हुआ, फ्लो हुआ। आपसे आपसे पूछ देगा कि कुछ एग्जांपल दीजिए, हाँ फ्लो वेरिएबल्स के कौन कौन है, तो एग्रीगेट डिमांड क्या हुआ, ये फ्लो हो गया।
फ्लो हुआ सर।
ठीक है, और आपने कम इसके कंपोनेंट अगर क्वेश्चन पूछ दिए, कंपोनेंट्स, कंपोनेंट्स क्या हो गया, कंपोनेंट्स ऑफ एडी क्या बताओगे, बताओ, बोलिए भाई।
कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट।
हाँ जो बोल रहे ठीक ही बोल रहे, ये है टू सेक्टर मॉडल में, ठीक है ना, टू सेक्टर मॉडल, ठीक है, ठीक है, बोलिए।
हाँ सर।
अच्छा, अब एडी को जरा स्प्लिट किए हो आप तो क्या है, सी प्लस आई है ना बेटा, ये क्या है, कंजम्पशन, क्या है, कंजम्पशन, ठीक है।
कंजम्पशन
कंजम्पशन
और ये क्या है?
इन्वेस्टमेंट
इन्वेस्टमेंट, ठीक है।
इन्वेस्टमेंट
समझ में आई बात? अच्छा, अभी हम कंजम्पशन पे थोड़ा बात कर लें क्या?
जी सर।
कंजम्पशन, इसका इक्वेशन क्या होता है? C is equal to C bar plus B Y, ठीक है। ये इक्वेशन कहाँ से लिया गया जानते हो? जब हम मैथ्स में पढ़ते हो ना इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, कोई भी स्ट्रेट लाइन है ना, ठीक है, उसका एक इक्वेशन बनाया गया स्ट्रेट लाइन, चाहे वो ऐसे हो चाहे जैसे भी हो, ठीक है, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, ठीक है, समझ में आ रही बात?
जी सर।
जी सर।
ठीक है, इसमें ये क्या होता है, हाँ, इसको हम लोगों ने जो पढ़ा था ना equation y is equal to M x plus C, equation का स्ट्रेट लाइन ऐसे बुक्स में दिया जाता है, मैथ्स वाली बुक्स में, ठीक है।
हाँ सर।
लिख देता हूँ इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन, ठीक है। इतना हमको जानने की जरूरत नहीं है, बस हमको यहाँ पर आप लोग का दिमाग बैठा लेना है कि सी कंजम्पशन का इक्वेशन क्या होता है, C equal to C bar plus B Y. Additional समझाने के लिए मैंने यहाँ दे दिया है, इसकी कोई जरूरत नहीं है, नो यूज, ठीक है। समझ में बात? अब देखो इसमें क्या होता है, ये स्लोप होता है, तो ये हमारा क्या है, ये स्लोप है, ठीक है। कोई भी लाइन करोगे, उठाओगे, गिराओगे, ऐसे करोगे तो कुछ ना कुछ स्लोप होगा ना,
जी सर।
ठीक है। ये डाउनवर्ड स्लोप होगा इसका, नीचे गिरता हुआ स्लोप, ये उठता हुआ स्लोप, ये जीरो स्लोप, जीरो डिग्री, मतलब इसमें कोई, ठीक है, इसमें फ्लैट हॉरिजॉन्टल है, ठीक है। एंगल बनता है, कैसे बनता है, देखो ये है ना, ये आप एंगल बनाते हो तो क्या करते हो, एक लाइन ड्रॉ कर लिया, एक ऐसे लाइन ड्रॉ कर लिया, बीच में से किया, ठीक है। ये इधर क्या हुआ, जीरो डिग्री, ऐसे बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, ये नाइन्टी डिग्री हो गया, ठीक है, ठीक है, ऐसे ऐसे कर, ठीक है। देखो ये जीरो डिग्री है ना, बिल्कुल फ्लैट है। इसके बाद क्या होगा, ये बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, ठीक है। मेरी बात समझ, ये क्या है, नाइन्टी डिग्री, समझ में आई बात? तो स्लोप होगा ना बेटा, ये समझ में आ रहा है, ठीक है।
Yes sir.
हाँ, उन्होंने अब देखो इस, इस इक्वेशन के आधार पर अगर हम एक ड्राइंग बना दें इसको, तो ये कुछ ऐसा बनता है, ठीक है। ये है क्या, C is equal to C bar plus B Y, जिसमें बी क्या है, स्लोप है। तो स्लोप कैसे निकालते हैं, ऐसे निकाल लिया स्लोप, ऐसे ऐसे कर लिया, देखो ये स्लोप है, ये स्लोप है, ये स्लोप है, ये स्लोप है। सबको समझ में आ रही मेरी बात?
Yes sir.
Yes sir.
प्रीति समझ में आ रही बात?
प्रीति, प्रीति, हाँ तुम खाते भी रहो, खा रही हो ना, अकेले अकेले खाओ, रागी और गुड़ खा रही है, क्या खा रही है प्रीति?
Yes sir.
अरे तुम्हारा ले नहीं लेंगे भाई।
Sir कुछ सर कुछ नहीं खा
हाँ <laughs> चल, हाँ मुँह क्यों, आवाज क्यों नहीं आ रही है?
सर कुछ नहीं खा रही।
चलो, तो C is equal to C, C is equal, equal to C is equal to C bar plus B Y. इसमें सी बार क्या है, कौन बताएगा मुझे?
Autonomous consumption.
Autonomous consumption.
Very good, autonomous Consumption.
Consumption.
देखो कभी कभी क्या होगा, लिखते लिखते ना स्क्रीन से बाहर चला जाएगा, ठीक है, तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखना, मुझे बोल देना सर दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। ऑटोनोमस कंजम्पशन, बी क्या है?
MPC.
Slope of,
अच्छा।
Slope of consumption curve,
Slope of consumption function.
Consumption curve कह लो, फंक्शन कह लो, ठीक है, function Consumption curve कहना, ठीक है।
Okay sir.
और इस यही क्या है? एमपीसी, और इसका फॉर्मूला क्या होता है?
MPC.
Delta C by delta Y.
Delta Y.
इतना याद हो जाएगा।
Yes sir.
अच्छा, वाई क्या है? Income.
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 हाँ देखो पैसा का बात आया तुरंत प्रीति की आवाज आई है, इनकम। <laughs> ठीक है, ठीक है। अब इसको हम, इसका हम डायग्राम बना, बना रहे हैं, बना दिया है यहाँ पर तो बना दिया एक बार, एक बार दोबारा बनाएँगे, ठीक है। ये हमारा हो गया पेज नंबर वन, ठीक है, ये हो गया। चलो अब आते हैं हम एक बार C is equal to C bar plus B Y, ठीक है। सी क्या होता है? फंक्शन ऑफ वाई, मतलब जैसे जैसे इनकम बढ़ेगा सी भी बढ़ेगा, इनकम घटेगा सी भी घटेगा। समझ में आई बात? ये ठीक है, ठीक है, ये अपने दिमाग में तो है ही है।
Ji sir.
अब सी का हम, अब इसको भूल जाओ, इसको भूल जाओ, ठीक है। C is equal to C bar plus B Y. अगर हम इनकम बढ़ाएँगे, मान लो हमने इनकम लिख दिया, इनकम सी बार, ठीक है, एमपीसी कुछ भी लिख दो, एमपीसी की जरूरत नहीं फिलहाल, लेकिन देख लो हम बना ही देते हैं, ठीक है। और इधर हमने लिख दिया सी। अब मान लो कि यहाँ पर हमने क्या लिखा, बी की वैल्यू क्या है, आसानी से करने के लिए पॉइंट टू केवल लिखते हैं, टू जीरो, ठीक है, बी की वैल्यू स्लोप, ठीक है। सी बार को हमने मान लिया ट्वेंटी ट्वेंटी मान लिया, कुछ भी मान सकते हैं वैसे, ठीक है? और वाई को हम बढ़ा घटा रहे हैं, इसको मान लिया हमने सी बार कितना मान लिया? ट्वेंटी मान लिया, ठीक है? ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, तीन ही बार ले रहे हैं, ज़्यादा नहीं ले रहे हैं। पॉइंट टू ज़ीरो है ये, ठीक है? पॉइंट टू ज़ीरो, ये ये कांस्टेंट अभी हम ले रहे हैं फ़िलहाल, ठीक है? अब y को हम घटा रहे हैं, y क्या है? Zero, ten, hundred, two hundred, ठीक है? अब हम लोग क्या देखो, सी बार कितना है? ट्वेंटी प्लस बी कितना है? Point two zero into zero, ठीक है ना? तो क्या हो जाएगा? ट्वेंटी प्लस ज़ीरो होगा ना? बोलो भाई, इसमें क्या है?
Yes sir.
Twenty क्या है? सी बार है, टू ज़ीरो क्या है? ये बी है, और ये क्या है? वाई है, ठीक है? समझ में आ रहा है बता प्रीति समझ में आ रहा है?
Yes sir.
प्रीति समझ में आ रहा है? अब यहाँ से क्या निकलता है? C is equal to twenty, ये निकलता है ना? बोलो, आया? और ट्वेंटी क्या है? Is equal to C bar है, हमने माना है ना बेटा? देखो सी बार है ट्वेंटी, देखो यहाँ भी देखो ट्वेंटी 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 आया, C is equal to twenty और ट्वेंटी is equal to क्या है? सी बार, ऐसे लिख सकते हैं ना? बोलो जल्दी बोलो भाई।
जी सर लिख सकते हैं।
अंजलि,
Yes sir.
प्रीति बोलिए। अरे भाई बोलोगे नहीं तो समझ में कैसे आएगा? देखो हमने पहले मान लिया suppose let let B slope मान हमने मान लिया point two zero, C bar हमने मान लिया ट्वेंटी, ठीक है? ये क्या मान लिया हमने? ट्वेंटी मान लो सी बार, ओके ओके बोलो भाई, हमने इस कर्व में इसको ऐसे मान लिया ट्वेंटी, ठीक है? या यहाँ से है तो कुछ तो वैल्यू होगा ना, ट्वेंटी फोर्टी कुछ भी होगा ना, बोलो भाई। ऐसे इधर बढ़ता जाएगा, इधर बढ़ेगा ना, तो ज़ीरो ज़ीरो सुपर कट पॉइंट। अरे बोलो भाई,
Yes sir.
ठीक है, समझ में बात? तो हमने इक्वेशन पुट किया c is equal to C bar plus B Y, में इसमें हमने सबकी वैल्यूज पुट कर दी, तो क्या निकल के आ रहा है? C is equal to C bar, C A C is equal to C, C is equal to twenty आया, और ट्वेंटी क्या है? सी बार हमने माना हुआ है। इसका मतलब क्या हुआ, जब income level ज़ीरो होगा तो सी और सी बार की वैल्यू बराबर होगी, करेक्ट है?
ठीक है?
जी सर।
अच्छा अगर हम नहीं भी माने y को तो हम अगर c is equal to C bar plus B Y बस लिखें, ठीक है? अब हमने इसको नहीं माना, मान लो, ठीक है? हम इसको नहीं माने। अब हम y की वैल्यू मान लो बढ़ाते हैं। हमने हमने ये तो माना है ना कि c is equal to function of y अब हम y को बढ़ा रहे हैं, ठीक है? हम y y की वैल्यू क्या डाले हमने? At zero level of income सीधे डायरेक्ट करो, ठीक है? At zero level of income मतलब y की वैल्यू क्या होगी? ज़ीरो होगी। C is equal to C bar plus B into zero लिख सकते हैं ना? वही चीज़ को हम यहाँ ऐसे भी दिखा रहे हैं। ये समझ में आ रहा है? बोलो। C is equal to C bar plus B Y at zero level of income मतलब ये है, देखो ये ये इनकम है, ये ज़ीरो लेवल है इनकम का, ठीक है? ज़ीरो लेवल ऑफ़ इनकम क्या है? ज़ीरो वैल्यू ने पुट कर दिया इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में y की जगह क्या लिखा? Y equal to zero, यहाँ ज़ीरो कर दिया, b into zero, ये समझ में आया? तो क्या कैलकुलेशन हुआ?
Yes
C equal to C bar हुआ, ठीक है? तो c की value C bar zero level पर क्या होगा? सी बार के बराबर होगी, ठीक है?
सर।
मतलब समझे बात? तो सी बार की कुछ तो वैल्यू होगी ना, ठीक है? कुछ तो वैल्यू होगी। तो ये इसलिए है, ये जो कर्व है ऐसे ड्रॉ करते हैं क्योंकि सी की, सी बार की कुछ वैल्यू होगी, ठीक है? इसलिए हमेशा ज़ीरो से स्टार्ट नहीं होता है। सी समझ रहे हो? C is equal to C bar plus B Y at at zero level of income there must be some value of C. ये सम वैल्यू जो सी है, ये इसीलिए ही इसको ज़ीरो लेवल से स्टार्ट नहीं होने देता है, यहाँ पर से स्टार्ट होता है ऊपर से, वाई इंटरसेप्ट।
सर
हाँ
तो भी सर एक बार है ना ट्रू फॉल्स में ये आया था कि consumption is always influence by the income या मत या फिर इंक्रीज बाय अगर इनकम बढ़ती है तो कंजम्पशन बढ़ता है घटती है तो कंजम्पशन घटता है। तो सर ये ट्रू हो गया ना ऐसे तो मतलब
ये इंटरसेप्ट देखो, ये कहने का मतलब क्या, अगर सी मान लो सी is equal, अगर ऐसे सोचो C is equal function of Y, Y zero हो गया तो सी ज़ीरो होगा क्या? नहीं होगा,
नो सर.
इसीलिए वो ट्रू नहीं होगा क्योंकि ऑटोनोमस कंजम्पशन बीच में आया था। ये zero Zero level के लिए ट्रू नहीं होगा, बाकी सब ट्रू होगा, लेकिन ज़ीरो लेवल पर की वजह से वो ट्रू नहीं हो पाता, ठीक है?
Yes sir. Okay sir.
चलो इतना समझ में आया जितना मैंने पढ़ाया समझ में आया बेटा?
Yes sir.
Yes sir.
चलो ठीक है, ठीक है।
यस सर.
अब देखो एएस के एग्रीगेट सप्लाई को हम वाई भी लिख-, लिखते हैं ना, क्योंकि जो कुछ भी हम आउटपुट होता है, ठीक है, उसी वही हमारा इनकम मेथड से देखो, आप देखो नेशनल इनकम अकाउंटिंग में तो वही इनकम भी जनरेट करता है,
Yes sir.
तो हम वाई लिख सकते हैं ना। अगर हम, अगर हम वाई को सी प्लस एस लिख दे तो कोई पाप होगा?
Yes sir. No sir.
कोई पाप नहीं है ना,
No sir.
ठीक है, पाप नहीं तो ठीक है, अच्छी बात। तो हमारा अभी तक तो हमने सी को देख लिया था, सी क्या था? C bar plus B Y, यही था ना, ठीक है बेटा। अगर हम इसको ऐसे लिख दें S is equal to Y minus C तो कुछ पाप होगा?
No sir.
कोई पाप नहीं है ना,
नहीं सर।
ठीक है। प्रीति समझ में आ रहा है बेटा? नहीं कहीं प्रीति हमको कर दे कि सर आप पाप कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे? हम, हम साउथ वाले लोगों की बड़ी इज्जत करते हैं। प्रीति लो करो, ये रागी चबा रही है, ये रागी खा रही है, रागी बाउल खा रही है क्या?
Yes sir.
हाँ, स्वल्पा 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 स्वल्पा,
Sir strawberry
हाँ
स्ट्रॉबेरी खा रही थी।
हाँ, स्वल्पा स्वल्पा मारी तो अब सब भूल गया मैं तो कन्नड़। चलो ये वाई माइनस सी हो गया बेटा प्रीति,
यस।
ठीक है, ये गलत नहीं है ना बेटा? तो एस यहीं से लिया है, देखो यहीं से ले लिया है, Y equal to C plus S, तो S equal to Y minus C, ठीक है। अब हम अगर ऐसे लिख दें तो कोई पाप होगा? कोई पाप होगा
नो।
No sir.
Preeti? Aditya,
No sir.
नहीं होगा सर पाप।
पाप नहीं होगा, ठीक है चलो। अब अगर हम ऐसे लिख दें तो कोई फिर पाप होगा?
नहीं होगा सर।
नहीं होगा सर।
और बोलो, अंजलि पाप हो रहा है, इसका मतलब अंजलि के मन में पाप आ रहा है।
नहीं होगा सर, नहीं होगा।
प्रीति पाप होगा?
सर पता नहीं सर, समझ नहीं आ रहा है कैसे।
अ-, हाँ? ये समझ में नहीं आया?
सर नहीं।
अच्छा, ये माइनस है, ब्रैकेट खुलेगा, जब ब्रैकेट हटाएँगे तो ये माइनस क्या होगा, यहाँ प्लस होता है, तो माइनस इंटू प्लस माइनस हो गया, तो माइनस सी हो गया।
Yes sir.
अब ये माइनस इंटू प्लस ये भी माइनस हो गया, ठीक है। ब्रैकेट के अंदर जितना भी साइन होगा सब चेंज हो जाएगा। इसके ये प्लस है तो ये माइनस हो गया, ये प्लस है तो ये भी माइनस हो गया, समझ में आया?
Okay. Yes sir.
ठीक है। अगर हम ऐसा लिख दें तो कुछ पाप होगा?
नहीं होगा सर।
और बताइए, बाकी लोग पापी समझ रहे हैं।
No sir.
कोई पाप नहीं है? प्रीति पाप है?
No sir.
हाँ तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। अगर ऐसा लिख दे तो कोई पाप है? बोलिए। अगर हमने ऐसा, ये पहले से लिखा हुआ था, इसको, इसके, इसको देख के घबराना मत। S equal to Y minus C है, इधर छोड़ा हुआ था मैंने, इसलिए इसको मैंने कर दिया, अभी लिख दिया। ठीक है, बस इसको ध्यान दो। इसके यहाँ तक तो अपना कोई पाप नहीं किया था मैंने, यहाँ के बाद इसको ऐसे लिख रहा हूँ, कोई पाप होगा?
सर नहीं होगा।
और बाकी लोग तो पाप समझ रहे हैं।
नहीं सर।
सर वो
हाँ प्रीति, गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही है, पाप अभी हो रहा है, मेरी तरफ से कुछ पाप हो रहा लग रहा है। प्रीति
यस सर।
पाप हो रहा है?
सर वो वन माइनस थ्री नहीं।
ये देखो y कॉमन ले लिया बेटा, ये यहाँ भी y है, यहाँ भी y है, तो y कॉमन लिए, तो y की जगह y इंटू वन करोगे तो क्या होगा? Y into one y, y into two two y, y into three three y, तो y यहाँ वन है ना बेटा, y इंटू वन वाई, तो इसके और इसके वैल्यू में कोई अंतर नहीं आया ना, ठीक है,
Yes sir.
ठीक है, तो यहाँ आ गया। और यहाँ b, b है, यहाँ क्यों लिया b इंटू वाई, तो बी वाई हो गया ना, इसके यहाँ से इसके भी कोई वैल्यू में अंतर तो नहीं आया, तो ठीक है, हम इसके बाद इसको कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, तो वन माइनस बी और माइनस सी बार तो है ही है, यहाँ भी, तो यहाँ भी है, ठीक है, क्योंकि यहाँ से इसके बाद ये स्टेप आ जाएगा, तो यहाँ से ये स्टेप लिखने में क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है।
Yes sir.
अब इसको देखो, अगर हम ऐसे लिख दें minus C bar plus one minus B into Y, तो कोई दिक्कत है? इस ये माइनस सी बार यहाँ है, इसको हमने आगे कर दिया, प्लस ये इसके आगे प्लस का साइन है तो प्लस लिख दिया, वन माइनस बी ये पहले पीछे था, इसको आगे लिख दिया सजा के, कोई दिक्कत है?
Sir.
नहीं दिक्कत है? बोलो भाई।
No sir.
ठीक है, तो ये क्या हुआ, ये बन गया हमारा सेविंग का इक्वेशन। क्या बन गया?
सेविंग्स का इक्वेशन
Seven six
ये क्या है? autonomous, हाँ निगेटिव है, ऑटोनोमस कंजम्पशन है और इसी को कहते हैं डिससेविंग।
consumption saving
ठीक है, माइनस सी बार क्या है? ऑटोनोमस कंजम्पशन क्या होता है? सी बार होता है, और ये निगेटिव, हाँ ये निगेटिव होने की वजह से क्या होगा?
C bar autonomous consumption minus C bar
ये डिससेविंग कहलाता है। ठीक है, समझ में आई बात?
yes sir.
One minus B क्या है? एमपीएस है, marginal propensity to save.
MPS
ठीक है, यहाँ बी क्या है? One minus MPC equal to MPS. ठीक है, समझ में आई बात? समझ में आई बात? आप आ गई मेरी बात समझ में?
Yes sir.
बोलो, समझ में आई बात?
Yes yes sir.
ठीक है, ठीक है, ओके। ठीक है, अगर इसी क्वेश्चन को ऐसे लिख दें, S is equal to small S plus S Y, तो यहाँ एस जानते हो क्या होगा? ये हो गया एम पी एस हो गया, ये क्या हो गया? सेविंग हो गया, मतलब डिस सेविंग, डिस सेविंग, और ये वाई तो है ही है, ये इनकम। इसका ध्यान रखना, कभी कभी क्वेश्चन में कंफ्यूज करने के लिए ये देता है। ये डिस सेविंग है, ये टोटल सेविंग फंक्शन है ये। समझ में आई बात? समझ में? तो ये कैपिटल एस है और यहाँ ये क्या है? स्मॉल एस रखना, इसको स्मॉल एस, ये डिस सेविंग रखना, ये एमपीएस है। ठीक है, समझ में बात? एस बार भी लिख सकते हो इससे इसको अलग करने के लिए। समझ में आई बात?
Yes sir.
ठीक है, तो S is equal to small S plus M P S into Y. ठीक है, यहाँ एमपीएस लिखा है मैंने, इसलिए यहाँ एस लिखा है, समझ रहे हो? ये ध्यान रखना, यहाँ ये एमपीसी है इसलिए माइनस सी बार लिखा है। मतलब क्वेश्चन में अगर दे दिया ना कि अगर इसकी वैल्यू मान लो बीस है, ठीक है, इसकी वैल्यू बीस है, ठीक है, तो हमारा कंजम्पशन कर्व क्या होगा? C is equal to C bar plus B Y, तो C is equal to twenty plus B Y, ये ऐसे हो गया। अगर यही सेविंग फंक्शन में होता, अगर सेविंग लिखना होता तो क्या होगा? S equal to minus twenty plus one minus B Y. अगर समझ में आई बात? समझ में आई बात?
yes sir.
Yes.
ठीक है, ये समझना, ये इसको ध्यान रखना। ये हो गया हमारा दूसरा, सॉरी ये हो गया दूसरा हो गया। चलो अब तीसरा, इतना आपको सबको सबको समझ में आ गया ना? बोलो।
Yes sir.
तो एग्रीगेट सप्लाई की हम बात कर रहे थे। एग्रीगेट सप्लाई का मीनिंग क्या होगा बताओ? एग्रीगेट सप्लाई पहले मीनिंग से पहले हम एक डायग्राम बना के दिखाते हैं। ये हमारा एग्रीगेट सप्लाई कर, ठीक है ना? एग्रीगेट सप्लाई ये ना? बोलो।
Yes sir.
इसका मीनिंग क्या है बताओ? बहुत आसान है। ये ये क्या एग्रीगेट सप्लाई क्या बताया था? आउटपुट बोला था ना? बोला था ना? हाँ? बोलो भाई।
Yes.
तो एग्रीगेट सप्लाई क्या हुआ? Total flow of goods and services in an economy during a period of, बोलो भाई, Period of one year.
Time.
एक साल में ही हम निकालते हैं ना नेशनल इनकम अकाउंटिंग में, देखा नहीं है? Total flow of goods and services in an economy, goods and services का total flow economy during a period of one year. दो पॉइंट पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट, ठीक है? ठीक है, तो यही इसलिए तो मैंने बताया था A S is equal to Y, income method से देख लो, होता है ना, A S is equal to Y और Y is equal to C plus S और A S is equal to C plus S, ठीक है? इसमें किसी को दिक्कत है? बोलो।
No sir.
Anjali,
No sir.
कोई दिक्कत नहीं? चलो, तो इससे पहले हमने कंजम्पशन फंक्शन देख लिया था ना। अच्छा, कंजम्पशन फंक्शन में देखो एक चीज ध्यान रखना, कंजम्पशन फंक्शन को क्या हो गया था, consumption function C is equal to function of Y, ये हो गया था ना बेटा, हो गया था ना, ठीक है।
Yes. Yes.
सी के दो चीजें हैं, एक तो है, एक दो कॉन्सेप्ट है सी का, एक है एवरेज का कॉन्सेप्ट, क्या है एवरेज कॉन्सेप्ट है, दूसरा क्या है मार्जिनल का कॉन्सेप्ट है, ठीक है, है ना बेटा,
Yes sir.
ठीक है। एवरेज का फॉर्मूला क्या आता है, A P C is equal to C by Y, कोई दिक्कत?
No sir.
इस सॉरी, इसका फॉर्मूला क्या है, बोलते जाओ भाई तुम लोग, हाँ यस करेक्ट।
Delta C by delta Y.
ये तो कंजम्पशन फंक्शन का हो गया, इस तरह सेविंग का भी दो, ठीक है, ये क्या है एवरेज का कॉन्सेप्ट, मार्जिनल का कॉन्सेप्ट, करेक्ट है।
Yes sir.
इसको ऐसे लिख सकते हैं और इसको ऐसे लिख सकते हैं, करेक्ट ना? और ये ये भी फ़ंक्शन ऑफ़ वाई होता है, लेकिन zero level पर ये भी सही नहीं बैठेगा।
Yes sir.
समझ में आई बात? बोलो भाई।
Yes.
Yes sir.
चलो। अब आते हैं इन्वेस्टमेंट। आपने देखा था एडी पर हमने दो बात कही थी ना, AD equal to C plus I बोला था ना बेटा? तो अभी तक हम सी की कहानी कर रहे थे, सी हो गया ना।
Yes sir.
अब हम किसी की बात कर रहे हैं आई, आई मतलब इन्वेस्टमेंट, आई की बात कर रहे हैं, आई मतलब इन्वेस्टमेंट, ठीक है। इन्वेस्टमेंट को डिफाइन कैसे करोगे? बोलो, बोलिए, बोलो भाई। Addition to the existing, Preeti सुन रही हो, स्टॉक ऑफ कैपिटल, ठीक है, समझ में आई बात? ये भी क्वेश्चन है, ये एक मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो गया, फिर दोबारा एक मार्क्स का क्वेश्चन, अभी तक तो पाँच सात मार्क्स का क्वेश्चन तैयार हो चुके हैं, लेकिन कौन आएगा ये अलग बात है।
Yes sir.
ये है, ठीक है, addition to the existing stock of capital. Capital क्या होता है, कोई कौन मुझे बताएगा? इनकम जनरेट जो करता है, ऐसा कोई, ऐसी कोई भी चीज इनकम को जनरेट करे, ठीक है, वेल्थ को जनरेट करे, ठीक है। अब आते हैं, अब इन इन्वेस्टमेंट के देखो टाइप्स क्या है, दो टाइप्स हैं। क्या टाइप्स हैं? दो टाइप्स। क्या है बोलो भाई, बोलो। Auto,
Autonomous investment, induced investment.
Yes, autonomous और induced, Induced invest, autonomous investment और इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट, ठीक है।
Induced.
सब समझ में आई बात? अगर इसको डिफाइन करना हो तो कैसे डिफाइन करोगे?
Yes sir.
Sir ये प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के लिए यूज आता है।
Yes, very good, not influenced, not influenced by profit, इसके आगे जोड़ दो एक्सपेक्टेड प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट लिखो, सही है, कोई बात नहीं, ठीक है, not influenced by profit, ठीक है। इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट क्या है?
influenced by profit. जिस प्रॉफिट को हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो इन्फ्लुएंस्ड बाय प्रॉफिट, ठीक है, समझ में बात?
Yes.
बोलो भाई। अब एक टर्म यूज होता है हम सारे <coughs> इस पूरे लेसन में कि उसी एम्प्लॉयमेंट लेवल की तलाश है कि फुल एम्प्लॉयमेंट कहाँ मिल जाएगा कि इकोनॉमी की सारी समस्याएँ समाप्त हो जाएँ, ठीक है। वैसा क्योंकि जब हम बात करते हैं ना, जब ये बताते हैं तो हमारा क्या करते हैं, यहाँ पर हम क्या करते हैं, इनकम, आउटपुट, एम्प्लॉयमेंट, ये करते हैं ना बेटा, बोलो।
Yes sir.
हम फुल एम्प्लॉयमेंट, तो पहले फुल एम्प्लॉयमेंट देखा जाए कहाँ होगा वो अलग की बात है, पहले ये समझ लिया जाए कि फुल एम्प्लॉयमेंट आखिर होता क्या है, मीनिंग बताइए। प्रीति, अंजलि, कोई बताओ मुझे।
सर फुल एम्प्लॉयमेंट तब होता है जब सर हर एक अ, ऐसा पर्सन जो सर जिस जो वेज रेट पे काम करने के लिए मान जाए और
शाबाश शाबाश, अब अब लगता है तू हमको हलवा खिलाएगा अपने घर पर। शाबाश, मेहनत कर रहा है, शाबाश मेरे लाल, ठीक है। मतलब क्या है इसको अगर सभ्य भाषा में कहा जाए, अभी तुम्हारा वो दिमाग में है लेकिन उसको शब्द में ढाल नहीं पा रहे हो, समझ रहे हो बेटा।
जी सर जी sir
इसको क्या करना है कि लिखने की प्रैक्टिस करना है, क्योंकि दिमाग में रखने से कोई मतलब नहीं है ना बेटा, वो जब तक लिखोगे नहीं नंबर तो नहीं मिलेगा ना, ठीक है। तो ये देखो लो क्या लिख रहे हैं, ऑल जो तुम्हारी बात लिख रहे हैं, all those who are able and willing to work at the
at wage rate existing wage rate
existing, हाँ एग्जिस्टिंग और prevailing,
wage prevailing wage rate
prevailing,
wage rate
prevailing wage rate,
rate
ठीक है। All those who are able and willing to work at the existing और prevailing wage rate, they all are called, it is called full employment situation. It is called what? Full employment situation. समझ आई बात? प्रीति, प्रीति, प्रीति सो गई
Sir वो क्लास में नहीं है।
अभी तुम ना? प्रीति नहीं है क्या?
No sir.
ये भगवान, बताओ कैसे बच्चे हैं भाई, हाँ? इतनी टीचर मेहनत कर रहा है, लोग छोड़ के चले जा रहे हैं बेदर्द की तरह। हाँ, यीशु तो हमको पढ़ा दे, लेकिन फिर भी मेरी इज्जत रखने के लिए क्लास में बनी रहती है।
सर इशू भी नहीं है।
इशू भी नहीं है। इशू दिखा रहा है।
नो सर नहीं है।
अमानत है।
सर मैं तो बहुत टाइम की हूँ।
अच्छा। और तो दो बच्चे दिखा रहा है कैसे? ईसु दिखा रहा है मेरे में तो ईसु अंजलि, लेकिन आदित्य है और अंजलि है, इसका अमानत है। कौन कौन है? अमानत, अंजलि और आदित्य।
राजनंदनी।
राजनंदनी भी है सर।
Yes sir.
राजनंदिनी भी है। Rajnandini समझ में आ रहा है बेटा?
Yes sir.
पक्का समझ में आ रहा है? अगर लेट आई हो तो इस वीडियो को देख लेना। हम हम वीडियो देखने के लिए प्रमोट नहीं कर रहा हूँ बेटा। ठीक है? लेकिन बहुत बेसिक से पढ़ा रहा हूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ बस आपको। मैं वीडियो देखने कभी प्रमोट नहीं करता हूँ अपना, मैं तो चैनल के लिए बोलता हूँ, ये अपने सुख के लिए मैं करता हूँ केवल। लेकिन चूँकि आपका छूट गया होगा इसलिए मैं बस बोल रहा हूँ, ठीक है? आप लोग ट्यून्ड हो गए हो हमसे ना, इसलिए मैं बोल बोल रहा हूँ, ठीक है? चलिए तो तो बड़ा दुखद है, प्रीति नहीं है, चलो खैर। तो ये फुल एम्प्लॉयमेंट समझ में आ गया बेटा कि फुल एम्प्लॉयमेंट हम किसको कहेंगे कि जो मार्केट में, मान लो मार्केट में दो सौ रुपये में कोई काम हो रहा है, दीवार के की पेंटिंग करनी है, हाँ, और आप मांग रहे हो तीन सौ रुपया और आपको काम मिल रहा है दो सौ रुपये में, लेकिन आप तैयार नहीं हो करने के लिए, इसका मतलब क्या हुआ कि इकोनॉमी में ऐसे लोगों को रोजगार मिल जाएगा और ऐसे मान लो कि दस लोगों को रोजगार मिला और पाँच लोग नहीं काम करना चाहते हैं इसलिए बेरोजगार हैं, तो ऐसे लोगों को इकोनॉमी में बेरोजगार नहीं माना जाएगा। हम मान लें कि हाँ चलो फुल एम्प्लॉयमेंट है, ऐसे लोगों को कंसिडर नहीं किया जाएगा। समझ में आई बात? यही बात कहा जा रहा है। समझ में आई बात? पूरा मेरा नॉस्ट्रिल जाम हो गया, कल कैसे होगा? ठीक है, समझ में आ गया ये बात? ये कॉन्सेप्ट समझ में आया कि नहीं आया फुल एम्प्लॉयमेंट का? ये इतने लोग इत, इस रेट पर काम करने के लिए तैयार हैं, मार्केट के, ये मार्केट का रेट है, क्या है? Market rate.
Market rate.
इतने लोग इस पर काम करने के तैयार हैं, इतने लोग इतना मांग रहे हैं, हम मान लें कि फुल एम्प्लॉयमेंट है, इसको अब इसकी बात नहीं करेंगे। समझ में आई बात?
जी सर।
ठीक है, ये लोग पाँच लोग कौन हैं, इसको हम क्या कहेंगे? इसके लिए एक टर्म है वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट। क्या कहेंगे?
वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट।
ठीक है, ठीक है, समझ में आई बात?
जी सर।
लेकिन मान लो कि ऐसे लोग भी हों कि दो सौ रुपये मार्केट रेट है, क्या है मार्केट रेट, ठीक है? इस रेट पर दस लोग काम करने के लिए तैयार हैं और उनको जॉब मिल जाता है। लेकिन दो लोग ऐसे हैं जो कि काम करना चाहते हैं लेकिन नहीं मिल रहा है। रेडी हैं। इतने पर ये काम करने के लिए तैयार हैं। ठीक है? गॉट एम्प्लॉय ये इनको मिल जाता है काम। गॉट जॉब लेकिन दो लोग छूट जाते हैं। दो लोगों को wanted but could not could not ठीक है? Could not got the job ठीक है? इतने लोग चाहते थे इस रेट पर, इस वेज रेट पर काम करना और उनको काम मिल भी गया। इतने लोग भी चाहते थे इसको, इस वेज रेट पर काम करना, लेकिन उनको नहीं मिला। और इतने लोग तो मान लो कि इस वेज रेट पर काम करने के लिए तैयार ही नहीं है। अब आप मुझे बताइए, इसको हम ए सिचुएशन कर देते हैं ए बी और सी ए बी सी में से बताइए आप कि कौन सा फुल एम्प्लॉयमेंट बताएगा, कौन सा वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति है और कौन सा इनवॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट है। बोलिए।
सर एक बार ऑप्शन समझा देना समझ में नहीं आ रहा है ऑप्शंस का।
ऑप्शन इसे में ठीक है। ये दस लोग, मान लो इकोनॉमी में दस लोग थे और दसों लोग इस पर काम करने के लिए तैयार हैं, ठीक है?
जी सर.
या दस, मान लो दस दस पाँच पंद्रह लोग हैं, उसमें से दस लोग दो सौ रुपये, दो सौ वेज रेट पर काम करने के लिए तैयार हैं।
Okay sir. Okay sir.
दो लोग ऐसे हैं जो काम, दो सौ रेट पर काम करने के लिए तैयार थे लेकिन मिला नहीं।
ठीक है सर।
तीन तीन लोग ऐसे हैं इकोनॉमी में जो कि 200 रेट पर काम करने के तैयार ही नहीं है। They are they are willing to work only when when they are getting this 300 rupees rupees है ये ये रुपीज़ है।
सर फिर ये अंडर एम्प्लॉयमेंट नहीं हो जाएगा?
आपके पास अंडर एम्प्लॉयमेंट हाँ बोलो, कौन बोल रहा है? और दूसरा कोई बोलो? और कोई पार्टिसिपेट करना चाहता है?
सर वो मेरी मम्मी बोल रही है बैकग्राउंड में।
अच्छा ठीक है यार। हाँ ठीक, बोलो। और कोई और कोई बताइए।
सर जो सेकंड वाला है वो इनवॉलेंट्री अनएम्प्लॉयमेंट वाला
सेकंड वाला क्या है?
इनवॉलेंट्री।
ये
सर सेकंड वाला वॉलेंट्री नहीं हो जाएगा?
सेकंड वाला?
हाँ सर फ़र्स्ट वाला मेरे ख्याल से फुल एम्प्लॉयमेंट हो जाएगा सेकंड अंडर ये वॉलेंट्री और थर्ड अंडर एम्प्लॉयमेंट या तो अनवॉलेंट्री हो जाएगा।
नहीं। <laughs> देखो थर्ड क्या है? They are not willing to work ये है वॉलंटरी क्या है?
अच्छा।
वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट
अनएम्प्लॉयमेंट
समझ में आई बात? राजनंदिनी समझ में आ रहा बात? बेटा बेटा। राजनंदिनी?
Yes sir.
हाँ मतलब क्या हुआ? A person is not willing to work at the existing wage rate. इसको डिफाइन करता हूँ पर यहीं पर। A person is not willing to work at the existing wage rate. समझ में आई बात? बोलो। मतलब ये दो सौ रुपये वेज रेट था, लेकिन तीन लोग ऐसे थे जो उस पर काम करने के लिए तैयार नहीं है। वो कितना मांग रहे हैं? तीन सौ रुपये। ऑटो वाले बहुत करते हैं ऐसा। <laughs> ठीक है, ये समझ में आया? A person is not willing to work at the existing wage rate. Existing wage rate क्या है? दो सौ रुपये। इस पर काम करने के लिए तैयार नहीं है। तो ऐसे लोगों को क्या कहेंगे? वॉलंटरी, मतलब जानबूझकर बेरोजगार, जानबूझकर, जानबूझकर बेरोजगार। राजनंदिनी समझ में आ रहा है बेटा? राजनंदिनी
Yes sir.
समझ में आ रहा है बेटा? बोलो।
Yes sir.
नहीं समझ में आ रहा?
Sir ये वाला समझ नहीं आया थोड़ा।
नहीं समझ में आ रहा है ना? ओके, बस मैं इतना कह रहा हूँ बेटा कि मार्केट में जो रेट, वेज रेट है, अगर आप उस पर काम करने के लिए तैयार हो, ठीक है, तो आप को जॉब मिल रहा है, वो फुल एम्प्लॉयमेंट की स्थिति बन जाएगी। अगर मार्केट में जो वेज रेट है आप करने के करना चाहती हो लेकिन काम नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो इनवॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट होगा। अगर मार्केट में आप काम करना चाहते हो, ठीक है, और काम नहीं मिल रहा है, तो वॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट होगा। तीन स्थितियाँ हैं, वॉलंटरी, ये हो गया इनवॉलंटरी, ये क्या हुआ? इनवॉलंटरी। कौन सा? दो लोग इनवॉलंटरी हैं क्योंकि ये इस इस वेज रेट पर काम करना चाहते थे, इनको काम नहीं मिला। दस लोग काम करना चाहते थे, सॉरी, दस लोग काम करना चाहते थे एग्जिस्टिंग वेज रेट पर, और दसों लोगों को रोजगार मिल गया, फुल एम्प्लॉयमेंट की स्थिति। दो लोग ऐसे थे जो इस वेज रेट पर काम करना चाहते थे लेकिन काम नहीं मिला, इनवॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है, ये फुल एम्प्लॉयमेंट की स्थिति है।
ठीक है? ये दो लोग को काम नहीं मिला इनवॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट और तीन लोग ऐसे थे जो जानबूझकर बेरोजगार हैं क्योंकि वो इस वेज रेट पर काम करने के लिए तैयार नहीं थे। उन, वो कुछ ज़्यादा चाहते थे, ज़्यादा वेज रेट मांगते थे, लेकिन ऐसे लोगों को रोज़गार नहीं मिलेगा। तो इसको हम कहेंगे voluntary unemployment. Voluntary unemployment unemployment, involuntary unemployment और फुल एम्प्लॉयमेंट। समझ में आया? बोलो भाई।
Yes
ठीक है, इसको थोड़ा सा दिक्कत भी होगा ना तो एक बार फिर देख लेना, इस वीडियो को देख लोगे तो मुझे उम्मीद है कि बहुत क्लियरिटी आएगी। अब हमारा चौथा पेज, ठीक है, चौथा, सॉरी, चौथा पेज, फोर्थ पेज, ठीक है, इतना हो गया। तो फुल एम्प्लॉयमेंट हमने देख लिया, फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है इसको हमने देख लिया, ठीक है। अब हम आते हैं अपने मूल उद्देश्य पर कि कहाँ पर फुल एम्प्लॉयमेंट होता है। डायग्राम से देखेंगे तो फुल एम्प्लॉयमेंट की स्थिति ऐसे बनती है जहाँ पर एग्रीगेट इक्विलिब्रियम तो आप समझ गए हो ना, हमने शुरू में ही बताया था कि जहाँ पर डिमांड और सप्लाई मिलेगा, तो चूंकि मैक्रो इकोनॉमिक्स है इसलिए हम इसको ऐसे करते हैं, ठीक है, ठीक है, बोलो भाई,
yes
Yes sir.
ठीक है। तुम लोग पर ध्यान देते देते ना हम लोग अपने बच्चों को नहीं देख देख पाते हैं, ठीक है।
Yes sir.
बड़ा हमको अफसोस होता है, सही बता रहा हूँ, लगता है कि भगवान हम लोग के हमारे बच्चों को भी अच्छा करे, आप लोग पर, आप लोगों की दुआएं काम करें। हाँ, मेरा बेटा इशारा करा, पापा मत बोलिए प्लीज़, हम पढ़ेंगे मेरे पापा, पापा पढ़, पढ़ रहे हैं, हम पढ़ेंगे। <laughs> चलो ठीक है, चलो ठीक है, ये समझ में आ रही बात,
Yes sir.
ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या है, इक्विलिब्रियम पोजीशन है, कहाँ पर, जहाँ पर एडी और एस मिल रहे हैं।
Yes sir.
सबको समझ में आ गया ये बात,
yes sir.
ठीक है। एडी का फुल फॉर्म सी प्लस आई है, मालूम है ना, इसको ध्यान में रखना हमेशा। यहाँ इंटू मत समझ लेना कि AD into C plus I है, ठीक है। यहाँ पर देखो ए एस ज़्यादा है एडी से और यहाँ एडी ज़्यादा है ए एस से, ठीक है, बोलो भाई,
Yes sir.
ठीक है। ये हमने दो तीन लिया, हम लोग यहाँ पर यहाँ एम लिया जहाँ इक्विलिब्रियम पॉइंट है, ठीक है, और यहाँ एम वन लिया और यहाँ एम टू ले लिया, अंतर करने के लिए केवल, ठीक है। ये पॉइंट क्या हमारा ए एस और ए डी बराबर है, तो इससे पहले क्या देख रहे हो, ये ए डी की कर्व है ना, ये एडी कर्व है। तो इस पॉइंट से पहले क्या ज़्यादा है? एडी ज़्यादा है ना इधर, बोलो एडी ज़्यादा है एस से, और इस पॉइंट के बाद क्या है?
Yes
एडी कम है, एएस ज़्यादा हो गया। देखो यहाँ से यहाँ तक एएस है और यहाँ से यहाँ तक केवल क्या है? एडी है। ठीक है, इसमें किसी कोई दिक्कत? बोलो भाई।
Yes sir.
इसका मतलब क्या हुआ? ये प्लान्ड level ऑफ इनकम, ठीक है, बोलिए एडी कर लो, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर कर लो, AD is equal to planned level of output कह लो, ठीक है, या कह लो AD is equal to AS कह लो, aggregate demand, aggregate planned level of aggregate demand, planned level of aggregate demand is equal to planned level of aggregate supply. ठीक है, समझ में आ रहा बात? बोलो भाई।
yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट को AD is equal to AS होता है ना बेटा, एडी को सी प्लस आई लिखते हैं और एएस को सी प्लस एस लिखते हैं। I is equal to S, थोड़ा सा फास्ट हो रहे हैं क्योंकि अब थोड़ा टाइम ज़्यादा हो रहा है। ये, ये ऐसे कर सकते हैं ना,
Yes sir.
दो अप्रोच हो जाता है। अगर हम इसको एक ही जगह दिखा रहे हैं, ये ऐसे कर लिया हमने, एडी एडी ये एएस हो गया, इसको ध्यान रखना है ऐसे, ठीक है। ये हमारा आई है, ये ऐसे बनेगा एस, ठीक है। ये दोनों डायग्राम देख लो, ठीक है। यहाँ पर AD is equal to A S है, यहाँ पर S is equal to I है, ठीक है।
Yes sir.
इन दोनों पॉइंट से कोई भी डेविएशन होगा, ठीक है, ध्यान से देखना। इस, इस पॉइंट से कोई भी डेविएशन, अगर इस पॉइंट पर आ गए हैं तो यहाँ से इधर आना है, इस पॉइंट पर आ गए हैं तो यहाँ से इधर आना है, ठीक है। यहाँ इधर आ गए हैं तो यहाँ से इधर आना है वापस, और यहाँ से इधर आना है, सभी इक्विलिब्रियम होगा। समझ में बात? ठीक है, समझ में आई बात?
ठीक है? समझ में आई बात?
Yes sir.
हाँ तो ये क्या, यहाँ पर क्या लिखेंगे? Planned saving is equal to planned investment investment ठीक है? अब हमारे हमारे ऊपर वो आ रहा है कि हमको क्लास बहुत लंबा हो गया। ठीक है? समझ में आई बात? समझ में आई बात?
Yes.
बोलो भाई।
Sir.
हाँ तो अब इसको अभी अब मैं वाइंड अप करने वाला हूँ। इसको अब जल्दी से देख लेंगे बस। A D is equal to S को हम क्या कहेंगे? बोलो। फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम इक्विलिब्रियम समझ में आ रहा है बेटा? ठीक है?
Yes.
और एडी ये एस से ज़्यादा होगा तो इसको क्या कहेंगे? ओवर फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम समझ में बात? बोलते जाओ।
जी सर।
दिमाग में बैठाते जाओ। फास्ट चल रहे हैं हम। और AD is less than AS होगा तो हम क्या बोलेंगे? अंडर ये
Under employment
under full
employment
employment equilibrium ठीक है?
जी सर।
तो तो ये क्या तीन स्थितियाँ बनती हैं? हाँ? Full employment equilibrium over full employment equilibrium और under full employment equilibrium तीन स्थितियाँ बन रही हैं।
under full employment
समझ में आई बात?
जी सर।
ठीक है? इतना समझ में आया कि तीन स्थिति बनेगी।
Yes sir.
ठीक है? कब होगा AD equal to S AD जब ज़्यादा हो मतलब ये डायग्राम कैसे बनेगा? ऐसे, इधर इधर वाला। ठीक है? समझ में बात?
Okay sir.
तो ये डायग्राम क्या बना? यह है इसका। Over full employment equilibrium AD ज़्यादा है। फुल एम्प्लॉयमेंट इक्विलिब्रियम का डायग्राम क्या बना? ऐसे ऐसे बस। ये। ठीक है? और एडी लेस है एस से तो ये वाला, ये स्थिति। याद रहेगा? बोलो भाई, याद रहेगा?
जी सर।
लास्ट बस आ रहे हैं तो एक मिनट। आ रहे हैं। अभी तक हमारे यहाँ डिनर नहीं हुआ, हमारे इंतज़ार हो रहा है। समझ बात? समझ में आ गई बात? बोलो भाई।
Yes.
जी सर आ गई।
चलो ठीक है तो अब वाइंड अप किया जाए बेटा? हाँ?
Yes.
All of sudden थोड़ा सा वाइंड अप हो गया पहले थोड़ा सा, है ना? सब सब लोग इंतज़ार कर रहे हैं मेरा ही, ठीक है? ओके फिर इतना आप लोग ध्यान में रखना, यहाँ से हम आगे पढ़ा देंगे किसी दिन, ठीक है?
जी सर।
सर
हाँ बोलो बेटा।
सर आपने वो क्वेश्चन आंसर नहीं भेजे हैं।
आ, किसका बोला था भेजने के लिए हमने? किस लेसन का? इसी इसी
सर इनकम डिटरमिनेशन का बोला था आपने।
अच्छा इनकम डिटर्मिनेशन का ना। चलो कल हम क्या करेंगे बेटा?
यस सर
कल हम पूरे लेसन का जब तो पढ़ाया ना उसी का टेस्ट लेंगे। हम इसका क्लास किसी दिन और दिन कर लेंगे ठीक है? बाकी का।
सर कौन सा चैप्टर बोला आपने?
कल हम पूरे जो अभी तक पढ़ाया गया है ना उस सब का रिवीजन करने की ज़रूरत नहीं है आप लोग उसको याद करके आइएगा थोड़ा बहुत रिवीजन भी करा सकते हैं ठीक है?
ओके सर ओके सर समझ गया। सर मैक्रो
है ना
पूरा इंडियन इकोनॉमिक्स से लेके मैक्रो पूरा ठीक है?
ओके सर.
और कल जो है पहले थोड़ा सा क्लास वाइंड अप कर लेना मैडम कितने घंटे लेंगी? तीन घंटे? आठ से ग्यारह? हाँ? हेलो?
यस सर साढ़े।
क्या सर?
मैडम आठ से ग्यारह लेती हैं।
यस सर आठ से ग्यारह।
आठ से ग्यारह तो ठीक है, ग्यारह के बाद मुझे बुला लेना। पाँच दस मिनट इधर थोड़ा सा इंटरटेनमेंट भले ही कर लेना, लेकिन आप इसको सोचो कि लगातार पीरियड चल रहा है बेटा, कोई इंटरटेनमेंट नहीं कर रहा है। ठीक है? समझ में आई बात? क्लास में इंटरटेनमेंट कर लेना थोड़ा बहुत, बाहर मत जाना, बाहर जाने से शिकायत होगी।
यस।
ठीक है? ओके। Thank you.